हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रीतम और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही टेस्टी, एकदम चटपटी, स्पाइसी और फ्लेवरफुल Bhuna chicken masala की recipe. इस chicken की recipe को आज मैं बहुत ही अलग और सिंपल तरीके से बनाना बताऊंगी और साथ ही chicken के लिए एक फ्लेवरफुल मसाला भी तैयार करूंगी, जिससे recipe का टेस्ट ऐसा होगा कि जो भी खाएंगे आपसे recipe ज़रूर पूछेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं कि recipe कैसे बनाना है। तो इस सुपर टेस्टी और मज़ेदार chicken को बनाने के लिए सबसे पहले 800 ग्राम chicken को पानी से बहुत ही अच्छे से धोकर साफ करके लेंगे। उसके बाद इसमें एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से मसाले और तेल के साथ chicken को मिक्स करने से chicken में बहुत ही बढ़िया से सारी चीज़ों का फ्लेवर आ जाएगा और chicken में स्मेल भी नहीं आएगा। अब इसे 15 से 20 मिनट तक रेस्ट पर रखेंगे। अब जब तक कि chicken मैरिनेट होगा हम एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवरफुल मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए डेढ़ चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। उसके बाद एक चम्मच जीरा और एक चम्मच ही साबुत काली मिर्च ऐड करेंगे। अब पहले एक मिनट लो फ्लेम पर इन्हें हल्का सा रोस्ट करेंगे और जब ये मसाले हल्के से रोस्ट हो जाएंगे तब इसमें कुछ और साबुत मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले दो लाल मिर्च, दो दालचीनी का टुकड़ा, तीन हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, पाँच लौंग और एक फूल जावित्री का डालेंगे। अब इन मसालों को भी साथ में ही क्रैकल होने तक रोस्ट करेंगे, जिससे सारे साबुत मसाले का फ्लेवर बहुत ही अच्छे से इन्हेंस हो जाएगा। और जब मसाले थोड़े क्रैकल हो जाएंगे तब हमें फ्लेम को बंद कर देना है। अब क्योंकि पैन अभी काफ़ी गर्म है तो ऐसे ही इसे चलाते रहेंगे, नहीं तो मसाले ज़्यादा रोस्ट हो जाएंगे और इससे जला हुआ का फ्लेवर आने लगेगा। अब जब मसाले अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तब इन्हें हम मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इन्हें बहुत ही अच्छे से पीस कर बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे। अब यहाँ बहुत ही फ्लेवरफुल मसालों का एकदम बारीक सा पाउडर तैयार है, तो इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे हम अभी साइड में रखेंगे। अब फिर से वही जार लेंगे और इसमें 25 से 30 लहसुन की कलियों को छील कर डालेंगे। उसके बाद छः हरी मिर्च और दो से ढाई इंच अदरक के टुकड़ों को छोटे-छोटे पीसेस में काट कर डालेंगे और इसे भी हम हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने लहसुन, मिर्च और अदरक को दरदरा पीस लिया है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। बस इसी टेक्सचर का हमें पीस कर तैयार करना है। अब जिस तरह से मैंने इसे मिक्सी में दरदरा किया है, आप चाहें तो खलबट्टे में भी कूट सकते हैं। तो बस इसे हम साइड में रखेंगे। अब एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएंगे और इसमें दो टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे और जब तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें ये मैरिनेटेड chicken के पीसेस को एक एक करके ऐड करेंगे और लास्ट में जो भी chicken का जूस होगा वो सारा हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और एक बार स्पैचुला से सारे पीसेस को कढ़ाई में पहले बढ़िया से स्प्रेड करेंगे और फ्लेम को हाई करके दो मिनट chicken को सीकने देंगे। उसके बाद इसे स्पैचुला से इस तरह से चलाते हुए पलटेंगे और अब फ्लेम को मीडियम टू हाई करके चलाते हुए 10 से 12 मिनट बढ़िया से फ्राई करते हुए कुक करेंगे।
जिससे चिकन भुन भी जाएगा। और क्योंकि चिकन को हमने नमक और तेल के साथ मैरिनेट किया था तो chicken fry होने के साथ साथ 50 टू 60 परसेंट कुक भी हो जाएगा। और जब इसे फ्राई करते हुए 12 मिनट हो जाएंगे तब आप देखेंगे कि चिकन के ऊपर गोल्डन स्पॉट आ जाएगा और चिकन श्रिंक होने लगेगा। तो बस इसी स्टेज पर हम इसे बाउल में निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कि चिकन कितना बढ़िया फ्राई हुआ है और ये अभी से ही कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो बस सारे चिकन के पीसेस को निकालने के बाद कढ़ाई में जो हमने तेल डाला था वो लगभग सारा ही बच गया है। तो बस इसी तेल में दो टेबलस्पून सरसों का तेल और ऐड करेंगे और तेल के गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच साबुत जीरा, तीन लाल मिर्च और दो तेज पत्ता ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को पहले हल्का सा रोस्ट करेंगे। ध्यान रहे कि मिर्च हमने पहले भी ऐड कर रखा है तो तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा। अब जब ये साबुत मसाले थोड़े क्रैकल हो जाएंगे तब दो बड़े साइज के प्याज को चॉप करके डालेंगे और अब प्याज को बहुत ही अच्छे से लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। ध्यान रहे कि प्याज को बस मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए ही फ्राई करना है, जिससे कि प्याज में हल्का सा कलर आ जाए और प्याज जले भी नहीं। और जब प्याज हल्का सा भुन जाएगा तब इसमें जो हमने अदरक, लहसुन और मिर्च को दरदरा पीस कर रखा था वो डालेंगे और बढ़िया से चलाते हुए भूनेंगे, जिससे अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर भी चला जाएगा और साथ ही साथ प्याज भी अच्छे से भुन जाएगा। अब जब सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाएंगी तब इसमें दो मीडियम साइज के प्याज को रफली काट कर डालेंगे और मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। नमक यहाँ ध्यान से डालिएगा क्योंकि नमक हमने पहले भी चिकन में डाल रखा है। अब टमाटर को भी दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, जिससे टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। उसके बाद सारी चीज़ों के साथ टमाटर भी थोड़ा भुन जाएगा तब इसमें फ्राई किया हुआ चिकन डालेंगे और बहुत ही अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। अब यहाँ चिकन को प्याज और टमाटर के साथ पहले अच्छे से मिक्स करते हुए भूनेंगे, जिससे प्याज और टमाटर का फ्लेवर चिकन में आ जाएगा। और प्याज और टमाटर के साथ चिकन को लगभग पाँच minute low to medium flame पर भूनने के बाद इसमें हमने जो स्पेशल मसाला का पाउडर बनाकर रखा था वो डालेंगे और फिर से मसाले के साथ चिकन को और भुनेंगे। अब क्योंकि यहाँ चिकन भी पहले से ही बढ़िया भुना हुआ है और मसाले भी रोस्टेड हैं तो सारी चीज़ें अच्छे से भुनी हुई हैं। तो बस सभी चीज़ों को पाँच मिनट चलाते हुए मिक्स करने के बाद इसमें डेढ़ कप गर्म पानी ऐड करेंगे। अब क्योंकि मैं यहाँ थोड़ा ग्रेवी के साथ बना रही हूँ तो मैंने डेढ़ कप पानी ऐड किया है, पर अगर आप ड्राई बनाना चाहते हैं तो एक कप पानी ही ऐड करें। अब मिक्स करने के बाद इसे ढक कर 12 से 15 मिनट लो फ्लेम पर कुक करेंगे, जिससे चिकन भी बहुत ही अच्छे से गल जाएगा और साथ ही साथ चिकन में सभी फ्लेवर आ जाएंगे। और ये देखिए, लगभग 15 मिनट के बाद चिकन बहुत ही बढ़िया कुक हो गया है और तेल भी ग्रेवी के ऊपर फ्लोट हो रहा है और ये अभी से ही देखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। तो बस एक बार इसे मिक्स करने के बाद लास्ट में थोड़ी सी फ्रेश कटी हुई धनिया की पत्ती डालेंगे और मिक्स करेंगे और अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है।
और ये देखिए, अब तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी, एकदम लाजवाब, जूसी, स्पाइसी Bhuna chicken masala, जो कि देखने में जितना टेम्पटिंग लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा खाने में ज़बरदस्त है। और आपने तो देखा ही कि इसे हमने बस कुछ बेसिक मसालों के साथ बहुत ही आसानी से बनाया है, ताकि कोई भी बिगनर्स बिना कोई झंझट के बना ले। और आप इसे गरम-गरम चावल, रोटी या नान के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये chicken की recipe पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो या हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में एक और ऐसी ही नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।